नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। 2 बजे की खबरों की शुरुआत करेंगे munger से जुड़ी खबर के साथ, जहां पर पानी के भीतर बारूद बरामद किया गया है। वो बारूद जो आतंकी इस्तेमाल करते हैं, वो बारूद जिन्हें नक्सलियों तक पहुंचाया जाना था। अवैध कट्टों के लिए पहुंचाने वाला munger अब AK-47 के जखीरे के लिए चर्चा में।
यहां कुएं में मीठा पानी नहीं, AK-47 मिलती है। नालों में पानी से ज्यादा बारूद भरा हुआ है। bihar के munger में अब अवैध कट्टे नहीं, AK-47 मिलते हैं। कुएं के भीतर गोताखोर मछलियां नहीं मार रहे हैं, बारूद खोज रहे हैं। नाले के भीतर गोताखोर तलाश रहे हैं AK-47 का जखीरा।
munger यूं तो अवैध हथियारों के लिए कुख्यात रहा है, लेकिन इस बार यहाँ लगातार AK-47 जैसे घातक हथियार मिल रहे हैं। 20 AK-47 मिल चुके हैं और अभी भी यहाँ पर खोज चल रही है।
सुनकर हैरान रह जाएंगे कि जिस munger की चर्चा हथियारों की फैक्ट्री और अवैध असलहों की भरमार के लिए होती थी, उस munger में अब AK-47 बिकती है। उस munger में अब AK-47 के व्यापारी बसते हैं। वो नक्सलियों को AK-47 उपलब्ध कराते हैं, वो आतंकियों तक पहुंचाते हैं AK-47। और इस बात की तस्दीक कर रही हैं ये तस्वीरें। देखिए, ये AK-47 के पार्ट्स हैं जिन्हें जोड़कर बनाई जानी थी AK-47 और पहुंचाई जानी थी आतंकियों तक। ये पूरा माजरा क्या है, बहुत तफसील से सुनिए। तारीख 29 अगस्त 2018, ये वो तारीख थी जब पहली बार 3 AK-47 के साथ munger के जमालपुर में इमरान नाम का आदमी पकड़ा गया था। पुलिस को शक हुआ कि ये AK-47 वही है जो मध्य प्रदेश के जबलपुर हथियार फैक्ट्री से गायब हुई थी। पड़ताल आगे बढ़ी तो आमना खातून नाम की एक महिला पकड़ी गई।
पूछताछ के दौरान आमना खातून ने बताया कि मंजी के घर के आंगन में एक कुआं है और उस कुएं में मंजी की पत्नी के द्वारा कुछ हथियार का बोरा डाला गया था। रात में वहां पर हम लोगों ने तलाशी करवाई तो उसमें काफ़ी सारे AK-47 के पार्ट्स हम लोगों को बरामद हुए हैं।
पुलिस को तुरंत एहसास हो गया कि हथियारों को नक्सलियों और आतंकियों तक पहुंचाने का जबरदस्त नेक्सस चल रहा है। पुलिस ने अब तक 6 मामले दर्ज किए हैं, 6 लोगों को जेल भेजा है, 8 लोगों को रिमांड पर ले रखा है। पूछताछ जारी है, हथियारों की खोजबीन जारी है। पुलिस को शक है कि जबलपुर हथियार फैक्ट्री से गायब 50 से ज्यादा AK-47 यहीं खपाई गई। अब पुलिस इस पूरे मामले के मास्टरमाइंड तक पहुंचने की कोशिश में है। बहुत संभव है कि आतंकियों की किसी बड़ी साजिश का पर्दाफाश हो।
Sujit Jha, Munger, Aaj Tak.
तो जहां पर bihar के munger में एक तरफ कुएं से AK-47 मिल रही, तो वहीं अपराधी भी दूसरी तरफ बेलगाम दिखाई दे रहे हैं। मुजफ्फरपुर में मंगलवार को एक कारोबारी जयप्रकाश की गोली मारकर हत्या कर दी गई। कुछ दिन पहले ही मुजफ्फरनगर में AK-47 से ही पूर्व मेयर को गोलियों से भून दिया गया था। अब आलम यह है कि जिले के नए एसएसपी मनोज कुमार को खुद पेट्रोलिंग करनी पड़ रही। एसएसपी थाने थाने घूमकर यह आश्वस्त करने की कोशिश कर रहे हैं कि पुलिस अपना काम कर रही है या नहीं। उधर शेखपुरा से 27 अक्टूबर को अगवा किए गए ग्रामीण बैंक के मैनेजर की भी हत्या कर दी गई है। मैनेजर जयवर्धन कुमार की लाश झारखंड के कोडरमा से मिली। मैनेजर का उस वक्त अपहरण किया गया था जब वो अपनी बाइक से शेखपुरा से अपने घर नवादा लौट रहे थे। 27 सितंबर की घटना जब बैंक मैनेजर का अपहरण हुआ था।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।